आ, नमस्कार आ, सभी साथियों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। और सबसे पहले तो कि मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद बोलूँगी कि इतने दिनों से आप सभी लोग करीब दो तीन महीनों से हमसे हमेशा मुझे फेसबुक पर अप्रिशिएट कर रहे थे हमारे वर्क के लिए और NirnhyaCase के रिगार्डिंग। और मैं लेकिन किसी को मैंने कभी धन्यवाद नहीं दिया, वो इसलिए क्योंकि फाइनली मैं NirnhyaCase में आ, उन कन्विक्टेड को हैंग नहीं करा पाई थी, निर्भया को जस्टिस नहीं दिला पाई थी। लेकिन अब जब निर्भया को जस्टिस मिला, लोगों का में जो एक तरीके से विश्वास टूट रहा था, लोग उम्मीद लगाए हुए थे देश के कि निर्भया को कब जस्टिस मिलेगा, तो उसके बाद लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, सम्मान दिया कि मैंने अच्छा वर्क किया है। तो मैं आप सभी लोगों का, सभी देशवासियों का, सभी फेसबुक के दोस्तों का, सभी का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। और आगे मुझे लगता है कि जिस तरीके से आप लोगों ने मुझे प्यार ये सम्मान दिया है तो मैं कभी नहीं भूलूंगी। और आगे भी फ्यूचर में जो भी हमारी जिम्मेदारियां मैं उनको अच्छे से समझ रही हूँ। अब मेरे कंधों पर और भी ये जिम्मेदारी है कि मेरे पास बहुत सारे स्टेट से फ़ोन आ रहे हैं, बहुत सारे फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं कि मैटर सेम नेचर के क्राइम है, विमेन के अगेंस्ट जो भी क्राइम है उन पर भी मुझे वर्क करना है। तो आप सब लोगों का, साथियों का शुक्रिया। लेकिन आज मैं लाइव आप लोगों के साथ एक बहुत इम्पॉर्टेंट इशू को लेकर के आई हूँ जिससे आप सभी लोग वाकिफ़ हैं, और वो है कि कोरोना वायरस। मेरा बेसिकली ये लाइव उसी के लिए है। कोरोना वायरस जिस तरीके से फैला हुआ है और निश्चित रूप से एज ए सिटीजन हमारी ये जिम्मेदारी है कि आप लोगों से, मैंने एक भी अभी तक पोस्ट नहीं लिखा था, और आप लोगों से इस बारे में मैं बात करूं। और वो बात मैं इसलिए करना चाहती हूँ साथियों, एक कहावत है, जान है तो जहान है, और ये बहुत ज़रूरी है कि आज चीन जो है वहाँ पर इतनी भयावह स्थिति बनी और चीन के ज़्यादातर लोग जब इटली में कांटेक्ट में आए तो इटली में भी इतनी बुरी कंडीशन हो गई है कि वहाँ फैसिलिटी इतनी अच्छी होने के बावजूद भी इतने लोगों की डेथ हो रही है। वहाँ पर बहुत अच्छी सुविधाएं हैं स्वास्थ्य की और हमारे यहाँ इतनी अच्छी सुविधाएं नहीं हैं। लेकिन मैं एक बात कहूँगी कि भारत के लोग जो ठान लेते हैं वो पूरा करते हैं और करके रहते हैं। ये हम लोगों के will power, हमारी संवेदनशीलता, हमारी जो भी इनिशिएटिव हम जो लेते हैं वो बहुत अच्छा करते हैं और जिसका जीता जागता उदाहरण कल का है। कल 22 मार्च को जिस तरीके से सभी ने एकजुटता दिखा करके जो कर्फ्यू था उसको कहीं ना कहीं उसको गवर्नमेंट के इस कदम को अप्रिशिएट किया और सबने मिल कर के एक अपने घर में जो भी मतलब ताली बजा करके या जिस तरीके से बर्तन बजा करके जो एक मैसेज दिया है कि नहीं, हम किसी भी सिचुएशन में लड़ने के लिए तैयार हैं। लेकिन फिर भी मैं एक बात कहूँगी कि बहुत सारे ऐसे वीडियोस सामने आए हैं जिसमें लोग एकजुट होकर ताली बजा रहे हैं और एकजुट होकर के कि नहीं, हमें कोरोना से लड़ना है और जनमानस का ये कर्फ्यू है। तो साथियों, मैं सबसे पहले एक बात बताना चाहती हूँ, वो ये है कि कोई भी वायरस होता है, वो वायरस किस तरीके से एक्ट करता है, रिएक्ट करता है, हमें अगर हम वो जान लेंगे तो निश्चित रूप से हम इस भयावह महामारी से बहुत अच्छे से अपने आप को, अपने समाज, परिवार, देश को और इवन की पूरे वर्ल्ड को सुरक्षित कर सकते हैं। कि जो वायरस होता है वो उस काम तभी करता है जब उसको कोई ह्यूमन बॉडी या कोई भी लिविंग होस्ट जो होते हैं, जैसे एनिमल्स हो गए हैं या मानव हो गया है, इंसान हो गए हैं, अगर वो 24 घंटे किसी ह्यूमन बॉडी के अंदर नहीं पहुंच रहा है वो वायरस, किसी जानवर के आप टच में नहीं आ रहे हैं, और तो वो 24 घंटे के बाद जो डॉक्टर जिस तरीके से बताते हैं उसका फिर इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन अगर वो किसी की बॉडी में है वायरस और वो व्यक्ति किसी जिसके अंदर में वो वायरस है वो तो उससे उसको इफेक्ट हो गया है, वो उससे पीड़ित हो गया है हम कहेंगे, तो उनके अंदर जो लक्षण होंगे वो उतनी जल्दी इसमें रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं और वो व्यक्ति जितने लोगों के भी कांटेक्ट में आएगा ये टूट जाता है चेन, तो वो जब किसी के भी कांटेक्ट में आएंगे तो उस व्यक्ति को वो संक्रमण कर देगा। और वो व्यक्ति जब एक दो दिन बाद भी अगर उसके अंदर वो वायरस आ गया है और एक दो दिन बाद भी किसी से मिलेगा तो वो उसको इम्पैक्ट करेगा, तो ये जो चेन है ये बनती चली जाएगी। इसीलिए कहा गया है कि जो भी इससे पीड़ित है, जो भी इस संक्रमण का शिकार हो चुका है, तो उसको आइसोलेशन में ज़रूरत है कि अगर उसको आइसोलेशन में रखा जाएगा और उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाएगा, और इसका जो बेस्ट सबसे ट्रीटमेंट है वो है वैक्सीन, वैक्सीन लगाना। तो इस तरीके की अभी वैक्सीन नहीं बन पाई है, लेकिन बहुत सारे ऐसे मेडिसिन्स भी हैं और आइसोलेशन में रख कर के प्रॉपर ट्रीटमेंट होता है, तो बहुत सारे जो भी मरीज हैं इससे पीड़ित उनको बचाया भी जा सकता है और बचाया भी जा रहा है। लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि जिस पेशेंट को जो भी लोग हैं, उनको अगर हम आइसोलेशन में रख रहे हैं, लेकिन एक भी व्यक्ति अगर किसी के संपर्क में आया और वो व्यक्ति दूसरे के संपर्क में आया तो इस बीमारी को हम बहुत ही मल्टीपल तरीके से ये फैलेगी। और ऐसा हो भी रहा है, देखने को भी मिला है और उसी का परिणाम कि इटली इस पर काबू नहीं पा रहा है। तो मेरी आप सभी साथियों से एक इंडियन सिटीजन होने के नाते यही प्रार्थना है कि गवर्नमेंट ने जो लॉकडाउन किया है, कल कर्फ्यू किया था, कोई भी अपने घर से ना निकलें। और अगर आप लोग घर से नहीं निकलेंगे तो निश्चित रूप से आप अगर घर के बाहर निकले और आप संक्रमण के शिकार हो गए तो आप अपने पूरे परिवार को खतरे में डाल रहे हैं। आप जिससे भी संपर्क में आ रहे उसको खतरे में डाल रहे हैं। और इस तरीके से आप सोचो, आप जिनको प्यार कर रहे हैं कम से कम उनके लिए आप अपने घर से मत निकलिए। और एक और मैं बात कहूँगी कि अगर आप घर से नहीं निकलेंगे, लोगों को, बहुत लोगों को शिकायत रहती है। ये एक अलग आ, मैं बात बोल रही हूँ कि बहुत लोगों को शिकायत रहती है, मेरी मम्मी बिजी रहती हैं, मेरे पापा बिजी रहते हैं, हम लोग मिल नहीं पाते, आपस में बात नहीं कर पाते हैं, रिश्तेदारों को शिकायत है। हमारी इतनी भाग दौड़ भरी ज़िंदगी हो गई है कि हम अपने लोगों को टाइम नहीं दे पाते हैं। तो ये जब वायरस फैला हुआ है, मुझे पता है बहुत सारे समस्याएं भी हैं, लोग बाहर नहीं निकल पा रहे, बहुत सारे अर्जेंट मैटर भी होंगे चीज़ों को हम, लेकिन उनको नहीं कर पाएंगे। लेकिन एक ये ऐसा भी इसको हम मौके के रूप में देख सकते हैं कि हम अपने परिवार के सदस्यों के साथ में बैठ करके उनसे बात करें, उनको जो शिकायतें हैं उनको दूर करें। हमारे जो रिश्तेदार दूर बैठे हुए हैं जिनको शिकायतें रहती हैं, एक मौका है कि उनसे बात करें, अपने रिश्ते को रिवाइव करें, प्यार से सबसे बात करें, घुल मिल के रहें, क्योंकि ये एक नेचर के तरफ से देखा जाए, प्रकृति की तरफ से चेतावनी भी है कि हम इतने एकाकी जीवन जीने लगे हैं, भाग दौड़ बड़ी ज़िंदगी में इस तरीके से शामिल हो गए हैं कि अपने लोगों को भूल गए हैं। प्रतिकृति का, प्रकृति का हम इतना दोहन करने लगे हैं कि जानवरों को इतना खाने लगे हैं कि ये जो बीमारी आई है तो जो भी मेडिकल साइंस है उसे पता चला है कि ये किसी एनिमल के द्वारा ही ये फैली है बीमारी। तो हम प्रकृति से जितने दूर होते जाएंगे उतना ही हम इस तरीके के संकट ह्यूमन बीइंग के लिए पैदा करते जाएंगे। तो परिवार के अंदर जब आप बैठेंगे, उनकी शिकायतें दूर करेंगे, तो निश्चित रूप से आपको परिवार के अंदर भी अच्छा लगेगा।
और लोगों की शिकायतें भी दूर होंगी। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारा इतना वर्कलोड होता है, हम और चीज़ों को टाइम नहीं दे पाते हैं। तो ये इसको मौका तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन अगर घर में बैठ ही रहे हैं तो उन सारे कामों को आप कर सकते हैं। बहुत आवश्यकता हो तो घर से बाहर निकलें, अगर निकलें तो अपने आप को पूरी तरीके से कवर करके निकलें। और जैसे बहुत सारे वीडियोज भी आ रहे हैं, उन बातों को मैं भी रिपीट करूंगी, क्योंकि ये वीडियो आ रहे हैं कि लोग बहुत अच्छा सजेशन दे रहे हैं, डॉक्टर्स भी दे रहे हैं कि अगर आप बाहर निकलें और बाहर से कोई भी सामान अपने घर में ख़रीद करके ला रहे हैं तो फिर उस सामान को, जो भी सामान है, या आप घर में जैसे ही एंट्री करें, तो मेरा एक सजेशन है साथियों कि सीधे आप घर के अंदर आने पर किसी भी फैमिली मेम्बर के कांटेक्ट में नहीं आएँ, डायरेक्ट वॉशरूम में जाएं और जो भी आपने अपने ड्रेसेस पहने हुए हैं उन ड्रेसेस को आप अपने वॉशरूम में ही रखें। प्रॉपर तरीके से नहा करके बाहर निकलें, हैंड वॉश अच्छे से करें। और उसके अलावा जो भी आप सामान लेकर के आए हैं इमीडिएटली, अगर वो किचन का सामान है, मेडिसिन है या कुछ भी है, उसको जो भी जिसको धुला जा सकता है, वॉशेबल है, उसको आप धुलें। और जो सामान ऐसा है जिसको नहीं धुला जा सकता है तो उसको 24 आवर्स के लिए किसी भी फैमिली मेम्बर्स से उसको टच नहीं करने दें, उसको दूर रखें, क्योंकि जो वायरस होता है वो ऑलमोस्ट 24 आवर्स के अंदर ही ख़त्म हो जाता है वो। लेकिन इस चैन को जो जिस तरीके से इम्पैक्ट डाल रही है, तो इसको रोकने के लिए ये सारी एहतियात बरतना बहुत ज़रूरी है। अगर आप किसी लोगों से नहीं मिलेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपका जीवन रहेगा तो आप दोबारा सब लोगों से मिल पाएंगे। तो सबसे ज़्यादा एहतियात बरतना आप लोगों के ज़रूरी है। और मैं एक और इम्पॉर्टेंट जो बात है मैं कहूँगी कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं, उन सारे डॉक्टर्स जो भी अपने घर परिवार छोड़ करके सबका इलाज कर रहे हैं और तरी तरीके से जो भी अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। आ, मैंने इटली का एक वायरल हो रहा है फेसबुक पर, मैंने पोस्ट देखा कि हस्बैंड वाइफ ट्रीटमेंट के दौरान करीब 134 लोगों की उन्होंने जान बचा ली, लेकिन वो दोनों इन्फेक्टेड हो गए और उनकी डेथ हो गई है। तो मैं कहूँगी कि डॉक्टर्स हमारे लिए भगवान हैं, उन सब का सम्मान हमें करना है और उनको, उनके लिए हम प्रे करें कि वो किसी भी मरीज का इलाज करते वक्त अपना वो इतना ध्यान रखें, वो ज़रा सा भी इन्फेक्टेड ना हो। और उनसे भी हमारी हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि देश के स्वास्थ्य की जिम्मेदारी आपके कंधों पर है।
जैसे कि प्रधानमंत्री जी ने जो आह्वान किया था उसे लोगों ने बहुत शिद्दत से निभाया और कल के कर्फ्यू में ये चीज़ दिखाई। वैसे ही हमारे डॉक्टर जितने भी साथी हैं उनसे मेरा हाथ जोड़ करके प्रार्थना है कि आप इलाज करिए, लेकिन अपना भी ध्यान रखिए। और देशवासियों से सभी से कहेंगे कि अपने डॉक्टर्स के लिए एक मैसेज ज़रूर करिए कि आप हमारे देश के स्वास्थ्य का ध्यान रख रहे हैं, तो हम सब आपके लिए दुआएं कर रहे हैं कि आप पूरी तरीके से स्वस्थ रहें और खुश रहें। और साथियों, आप सभी लोग अपना ख्याल रखें। अगर आपको लगता है कि मेरी बात में थोड़ी भी सच्चाई है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर भी करें, दूसरे लोगों तक भी पहुंचाएं और अपना ख्याल रखें, खुश रहें। ज़्यादा से ज़्यादा अगर लगता है जिनको पढ़ने का शौक़ है अपने घर में किताबें पढ़ें, आपके पास यूट्यूब है, फ़ोन है, उन सब पे अच्छी अच्छी चीज़ों को देखें। और इन सारी जैसे कोई भी ये डिसीज़ फैल रही है इसका क्या इम्पैक्ट है, कैसे इसको क्या उपाय हो सकते हैं इसका जिसको दूर किया जा सकता है, तो इस तरीके के जो अवेयर करने वाली चीज़ें हैं वो फेसबुक, ट्विटर उन सब पर अपलोड करें और सभी लोग एकजुटता दिखा करके एकजुट होकर के ये मैसेज दें। एकजुटता का मतलब ये नहीं है कि आप रोड पर निकलें और इकट्ठा हों, फिजिकली प्रेजेंस में बात कर रही हूँ कि एकजुटता का मतलब है सोशल मीडिया या अदर अदर प्ले जो भी कम्युनिकेशन के माध्यम है उनसे एकजुटता दिखानी है और ये मैसेज देना है कि हम एक ऐसी कंट्री हैं कि हम किसी भी तरीके की सिचुएशन से लड़ने के लिए अपने आप को हमेशा तैयार रखते हैं और तैयार रखेंगे भी। और ये मैसेज आज भारत से पूरे विश्व को जाना चाहिए कि हाँ, अगर हम ऐसे उपाय कर सकते हैं तो आप सभी लोग भी कर सकते हैं और सभी लोग सेफ हो सकते हैं। मेडिकल की सुविधाएं बाद में आती हैं, उससे पहले आती है कि हम कैसे अपने आप को बचा पाएं इस बीमारी से, संक्रमण संक्रमित होने से। आप लोगों को मैं यही धन्यवाद दूंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। शुभ रात्रि। प्लीज़ आप सभी लोग अपना ख्याल रखें, रोड पर मत निकलें, ज़रूरत हो तभी निकलें, सभी का ध्यान रखें, घर में सबके साथ बहुत अच्छे से रहें, अपने रिश्तेदारों से बात करें, सबकी शिकायतें दूर कर लें, ये ऐसा मौका है। Thank you so much साथियों। और मैं देख रही हूँ बहुत सारे आ, मुझे विशेष आ रहे हैं, लोग हमसे लाइव जुड़े हुए हैं, तो जितने साथी हमारे लाइव जुड़े हुए हैं आ, आप सभी लोग मुझे अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो मेरे सभी साथियों फेसबुक के आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया सीमा को इतना प्यार देने के लिए। Thank you so much, bye and good night.